Love Babbar DSA sheet question number two, find minimum and maximum element of an array. बहुत ही इजी क्वेश्चन है, as a warm up question पूछा जा सकता है और बहुत ही आसान कॉन्सेप्ट है, जल्दी से देख लेते हैं। आपके पास एक इंटीजर अरे है, आपको इसमें से सबसे मैक्सिमम एलिमेंट बताना है और सबसे मिनिमम एलिमेंट कौन सा है वो बताना है। तो हम क्या कर सकते हैं, सबसे आसान ट्रिक ये है कि हम एज्यूम कर लेते हैं कि हमारे इंटीजर अरे में सिर्फ एक सिंगल नंबर है और कोई भी नंबर नहीं है, तो हमारा जो पहला नंबर है वही हमारा मिनिमम होगा और वही हमारा मैक्सिमम होगा। अभी तो हमारा क्लियर है कॉन्सेप्ट, क्योंकि अगर एक ही नंबर है तो वही मिनिमम होगा और वही मैक्सिमम होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं और हम ये देखते हैं कि ये जो नंबर टू है क्या ये मिनिमम बन सकता है। तो पहले मिनिमम से कंपेयर करेंगे तो ये मिनिमम नहीं बन सकता। फिर हम इसे मैक्सिमम से कंपेयर करेंगे, क्या ये मैक्सिमम के लिए कैंडिडेट बन सकता है? तो जी हाँ, ये मैक्सिमम के लिए बन सकता है, क्योंकि मैक्सिमम वन है तो मैक्सिमम हम बढ़ा सकते हैं क्योंकि टू वन से ज़्यादा है, तो अपडेट कर देते हैं। इसी तरीके से आगे बढ़ते हैं, अब थ्री को वन से कंपेयर करते हैं, क्या थ्री मिनिमम बन सकता है? थ्री मिनिमम नहीं बन सकता क्योंकि ऑलरेडी हमारे पास उससे अच्छा बेटर मिनिमम वैल्यू है। क्या थ्री मैक्सिमम बन सकता है? थ्री मैक्सिमम ऑब्वियसली बन सकता है क्योंकि मैक्सिमम टू है और हम अपडेट करके उसको थ्री कर देंगे। ऐसे ही नेक्स्ट नंबर फोर है तो आप मिनिमम मैक्सिमम अपडेट कर लोगे। नेक्स्ट नंबर फाइव है तो मिनिमम मैक्सिमम हमारा अपडेट हो जाएगा। तो मैंने एक एग्जाम्पल इस तरीके से लिया था कि मिनिमम इसमें ज़्यादा चेंजेस नहीं आए, लेकिन अगर आपका अनसॉर्टेड अरे है जिसमें कभी छोटा नंबर आ रहा है कभी बड़ा नंबर आ रहा है, तो उस केस में आप बार बार कंपैरिजन करेंगे और इजी तरीके से इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। तो हमें एक शुरू से ट्रिवर्स करना है, लीनियर ट्रिवर्सल करना है, सारे नंबर को एक एक बार विजिट करना है और कंपैरिजन करना है। तो हमारी जो कॉम्प्लेक्सिटी हो जाएगी वो बिग ऑफ एन हो जाएगी। और हमने कुछ वेरिएबल्स यूज़ करे, कुछ कंपैरिजन करा, तो ऐसी कोई एक्स्ट्रा स्पेस हमारी यूज़ नहीं हुई है, तो space complexity big of one हो जाएगी। तो अब जल्दी से कोड में जंप करते हैं और इसको कोड करके एक बार देख लेते हैं।
And I hear you calling out, yeah.
तो हम इंटेलिजे यूज़ करने वाले हैं, इसमें हम कोड करेंगे और ये मैं जावा में कोड कर रहा हूँ, तो आप बहुत ही ईजी तरीके से कोड को देख के समझ सकते हो कि बेसिकली हम कर क्या रहे हैं। एक हमारे पास एग्जाम्पल है, इसमें हमारा जो मिनिमम है वो बेसिकली वन है और जो हमारा जो मैक्सिमम है वो नाइन है। तो आप देख सकते हो अगर पूरा इंटीजर अरे आप देखोगे तो वन सबसे छोटा है, नाइन सबसे बड़ा है। तो एक फंक्शन बनाते हैं, फंक्शन को नाम दे देते हैं फाइंड Find min and find min and max नाम दे देते हैं। तो इसमें हम अपना अरे को पास कर देंगे और उसके बाद हम कैलकुलेट कर लेंगे कि मिनिमम क्या है और मैक्सिमम क्या है। ठीक है, तो इस फंक्शन को जल्दी से लिख लेते हैं और इसमें हम प्रिंट करके भी चेक कर लेंगे कि हमने आ, हमारा जो आउटपुट आया वो क्या है, इसको एक बार प्रिंट करके भी देख लेंगे। तो सबसे पहले हम लीनियर ट्रिवर्सल करेंगे, सारे नंबर को एक एक बार हमें विजिट तो एटलीस्ट करना ही पड़ेगा। तो इसका बहुत ही इजी कोड होता है जावा में। पहले मैं कंपैरिजन करके थोड़ा सा लंबा कोड लिखूंगा, फिर हम इजी कोड लिख सकते हैं। तो शुरू करते हैं। मिनिमम को हम एक काम करते हैं, एक मिनिमम बना लेते हैं। और इससे पहले एक इंटरव्यू में आपको कंप्लीट कोड लिखना होता है, तो आप चेक कर सकते हो अरे आपका आ, या फिर अरे आपका नल है या फिर अरे के जो लेंथ है वो ज़ीरो है, तो आप यहाँ पर रिटर्न कर सकते हो। तो एक अच्छी प्रैक्टिस होती है कि ऐसे एज केसेस भी आप हैंडल करो। फिर जो मिनिमम होगा वो आप पहला इंडेक्स बना लो और जो आपका जो मैक्सिमम होगा वो भी हम पहला मान लेते हैं, क्योंकि अभी पहला नंबर है तो वही मिनिमम है और वही मैक्सिमम है। ठीक है, इसके बाद हम वन से स्टार्ट करते हैं, अगले नंबर से स्टार्ट करते हैं। तो सीधे हम कंपेयर कर लेते हैं। इफ़ जो आपके पास नंबर आया है अगर वो छोटा है मिनिमम से, तो यहाँ पर आप मिनिमम अपडेट कर दो। तो मिनिमम आप क्या कर सकते हो, minimum is equal to array of I. ठीक है, और अगर आपका एक और कंडीशन लिख दो, अगर ये नंबर आपका मैक्सिमम से बड़ा है तो आप मैक्सिमम अपडेट कर दो। ठीक है, तो ये जब कंप्लीट हो जाएगा फॉर लूप, तो हम जल्दी से प्रिंट करके देख लेते हैं कि हमारा मैक्सिमम क्या है। ठीक है, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, इस तरीके से लिख देता हूँ मैक्सिमम। ठीक है, और यहाँ मैं लिख देता हूँ मिनिमम, तो हमें पता लग जाएगा। और इसको मैं जल्दी से रन करके देखता हूँ। फिर इसका थोड़ा सा मैं कोड मैं शॉर्टकट यूज़ करूँगा, जो लोग जावा यूज़ करते हैं। तो आप देखोगे मैक्सिमम यहाँ पर लिखा आ गया है, मैक्सिमम नाइन है, मिनिमम वन है। तो अब हम इसको एक सिंगल लाइन में भी लिख सकते हैं। आप मैथ वाला फंक्शन यूज़ कर सकते हो, minimum is equal to मैथ क्लास यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो इसमें मिनिमम कंपेयर करो और जो जो नंबर आते रहें वो कंपेयर करते जाओ। तो ये जो फंक्शन होता है मैथ क्लास का, ये दो पैरामीटर लेता है और यहाँ पर आप मैक्सिमम लिख सकते हो, ठीक है। और ये भी दो फंक्शन लेता है। हर बार हम नंबर यहाँ डालेंगे जो भी हमारा फॉर लूप में नंबर आएगा, और हर बार उसे मैक्सिमम से कंपेयर करेंगे, और अगर बड़ा होगा तो यहाँ पर मैक्सिमम को अपडेट कर देंगे। तो मैथ क्लास के दो फंक्शन होते हैं, मैथ डॉट मिन, तो ये मिनिमम कंपेयर करता है, छोटा होता है तो मिनिमम अपडेट कर देता है, और मैथ डॉट मैक्स, तो हम हर बार मैक्स को हम चेक करते हैं कि मैक्स और जो नंबर आया है वो दोनों में से बड़ा कौन सा है। अगर जो भी बड़ा होता है वो मैक्सिमम में आके सेव हो जाता है, हर बार मैक्सिमम अपडेट होता है। तो वो सेम लॉजिक के लिए मैंने इस बार ये मैथ क्लास के फंक्शन यूज़ कर लिए, तो आप ये यूज़ कर सकते हो, काफ़ी कोड आसान हो जाता है। इसको एक बार रन करके भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि आउटपुट हमारा सही आएगा। तो आप देख सकते हो ये मैक्सिमम नाइन है, मिनिमम वन है। तो इस वीडियो में इतना ही। आप पूरी प्लेलिस्ट को विजिट कर सकते हो, prakash shukla dot com visit कर सकते हो, उसमें आपको मल्टीपल पैटर्न्स मिल जाएंगे, सारी प्लेलिस्ट मिल जाएंगी और भी वीडियोस मिल जाएंगी। ये वीडियोस देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।